हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है सीमा और आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जो कि नीचे दिया गया है, और उसके बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो मेरी उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। फ्रेंड्स, आज मैं एक नई रेसिपी के साथ आई हूँ, तो उस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। और अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ एक सेवई की रेसिपी जो कि बहुत ही इजी और आसान है। इसे आप ज़रूर बनाएं, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। वैसे तो आपने सेवई कई तरह के बनाए होंगे या फिर खाए भी होंगे, जैसे दूध वाली सेवई या फिर सूखी सेवई, चाशनी वाली सेवई। ये हम बनाएंगे आम से। इस समय आम का सीज़न है तो हम सेवई बनाएंगे आम के साथ, और जो मैंगो लवर्स है उन्हें बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए देख लेते हैं इंग्रेडिएंट। यहाँ हमने आधा कप सेवई ली है, वन फोर्थ कप हमने चीनी ली है, आठ से दस बादाम बारीक कटे हुए, काजू आठ से दस और किशमिश थोड़े से, और इलायची पाउडर आधा चम्मच, और हमने दो आम लिए हैं। आधा कप सेवई बनाने के लिए हम लेंगे आधा लीटर लगभग दूध। तो यहाँ हमने दूध रख दिया है बॉईल आने के लिए, तो इसे मीडियम फ्लेम पर हम रख देते हैं। तब तक हम क्या करते हैं, एक पैन ले लेते हैं, इसमें दो चम्मच हम घी डाल देंगे और इसमें जो ड्राई फ्रूट हमने रखे थे वो डाल देंगे। इसको हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। आप अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट जो भी आप डालना चाहते हैं आप डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट हमारा रोस्ट हो गया है। अब उसी घी में हम क्या करेंगे, सेवई को भी जो है थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ मैंने मीडियम साइज़ की सेवई ली है जो कटी वाली होती है। आप कोई भी अपने पसंद का सेवई ले सकते हैं, बारीक वाला, मोटा वाला, जो भी आप खाते हो, और इसे हम रोस्ट कर लेंगे। अब इधर देखिए दूध में भी उबाल आ गया है और हमारी सेवई भी भून चुकी है। तो अब क्या करेंगे, इसमें हम जो सेवई भून रखे हैं उसको हम इसमें डाल देंगे। तो सेवई को डाल देते हैं और फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे। तो इसको डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे। इसे हम पाँच से छः मिनट पर लो फ्लेम पर बिल्कुल अच्छे से पका लेंगे ताकि हमारी जो सेवई है वो अच्छे से पक जाए, और बीच-बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे और चीनी डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब तक ये चीनी डिज़ोल्व हो रहा है, पक रहा है सेवई के साथ, तब तक चलिए हम आम को काट लेते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे आम को, छील लेंगे और छीलने के बाद इसको हम छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे ताकि ब्लेंड करने में आसानी हो जाए। हमने दो आम लिया था, एक आम की हम प्यूरी बनाएंगे और दूसरे आम को हम छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे ताकि उससे हम गार्निश कर सकें। तो देखिए इस तरह से हम छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे और इसे हम फिर मिक्सी जार में डालकर ब्लेंड करेंगे और इसकी प्यूरी बना लेंगे। तो इसे ब्लेंड कर लेते हैं।
देखिए हमारी जो प्यूरी है बनके तैयार है। अब हम क्या करेंगे, जो सेवई है उसमें हम जो ड्राई फ्रूट भून कर रखे थे उसको हम डाल देंगे। तो ड्राई फ्रूट हम डाल लेते हैं और इसमें जो हम इलायची पाउडर है वो भी डाल लेते हैं और इसको डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से चला देंगे। और देखिए हमने इसे डालकर भी एक से दो मिनट तक पका लिया है अच्छे से। अब हम क्या करेंगे, जो मैंगो प्यूरी बनाए थे उसको हम थोड़ा-थोड़ा करके इस दूध में डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे ताकि ये दूध के साथ अच्छे से ब्लेंड हो जाए। तो देखिए इसे थोड़े-थोड़े बैचेस में डालकर हम अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। तो इस तरीके से हम चलाते हुए इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो देखिए इसका कलर कितना बढ़िया आ रहा है। अगर इसका कलर और भी अच्छा लाना है तो आप थोड़ा सा केसर के धागे भी डाल सकते हैं इसमें, उससे टेस्ट भी अच्छा आएगा और कलर भी अच्छा आ जाएगा। तो देखिए यहाँ हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और ठंडा होने देंगे। सेवई जब रूम टेम्परेचर पर आ जाए तो फिर हम इसे फ्रिज में रखकर और ठंडा कर लेंगे। आप इसे चाहे तो गर्म या ठंडा जैसा आप सर्व करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। जैसे कि गर्मी का मौसम है तो मैंने ज़्यादा ठंडा कर लिया है इसे और इसे मैं अब सर्व करूँगी। तो इस तरीके से हम इसे बाउल में डाल देंगे और बाउल में डालने के बाद फिर हम इसे गार्निश करेंगे। तो आप अपने मनपसंद के चीज़ों से आप इसे गार्निश कर सकते हैं। मैं यहाँ गार्निश कर रही हूँ तो कटे हुए आम से। तो जैसे कि ये मैंगो डेजर्ट है, mango sevai dessert है, तो फिर मैं इसे छोटे-छोटे मैंगो चंक्स के इससे गार्निश करूँगी। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट से कर सकते हैं या ड्राई रोज़ पेटल से भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसे बनाएं और इसे सर्व करें। ये सभी को घर में बहुत पसंद आएगा। जो मैंगो लवर्स है स्पेशली उन्हें तो ये बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें और मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरी रेसिपी कैसी लगी।